आज की इस वीडियो के अंतर्गत बात करने वाले हैं जो भी हमारे बीए फर्स्ट ईयर के फ़र्स्ट सेमेस्टर के छात्र हैं, जिनको इंग्लिश की यानी कि अंग्रेजी की परीक्षा देनी है, उनके लिए वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो हम टॉप लेवल के क्वेश्चन या फिर आप लोग बहुत ज़्यादा बोलते हैं कि सर महत्वपूर्ण प्रश्न बताइए, महत्वपूर्ण प्रश्न बताइए, तो आज की इस वीडियो हम वही सारी चीज़ें आपको बताने वाले हैं जैसा कि आप पूछते रहते हैं कि महत्वपूर्ण प्रश्न, टॉप लेवल के प्रश्न। तो वीडियो को लास्ट तक देखेंगे तो आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। एक एक क्वेश्चन मैंने छाँट छाँट के आप सभी के लिए तैयार किए हैं। एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो को यार पूरा देख लिया करिए, एक रिक्वेस्ट मैं करता हूँ, क्योंकि जो मेरी मेहनत है वो पूरी तरह जायज़ जाए। जो जो मैंने क्वेश्चन एक एक छाँट छाँट के महत्वपूर्ण आप सभी के लिए तैयार किए हैं, वो पूरी मेहनत सफल हो, बस कुछ नहीं चाहिए हमसे आप लोगों से, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। ऐसी नहीं, ऐसा नहीं है कि ये जो मैं क्वेश्चन बता रहा हूँ आपकी परीक्षा में नहीं आएंगे या फिर फालतू क्वेश्चन है, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ही चैनल success2u पर। दोस्तों ये अभी आपका अपना ही चैनल है तो सब्सक्राइब करके रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर प्रूफ के तौर पे देख लीजिए, B.A 1st semester english का पेपर है, अंग्रेजी का, ठीक है, अंग्रेजी सब्जेक्ट है, और जो पेपर का नाम है वो है english prose and writing skill. देखिए इस बात को ज़रूर ध्यान रखेंगे, अगर पे-, देखिए पेपर का नाम जब आपके पास टाइम टेबल होगा, स्कीम होगी यूनिवर्सिटी की, ठीक है, कौन सी परीक्षा किस डेट को हो, तो वहाँ पर लिखा होगा इंग्लिश का पेपर है, मतलब कि इंग्लिश सब्जेक्ट है, और उसके सामने जो पेपर है वो english prose and writing skill लिखा होगा। ये प्रश्न पत्र का नाम होता है, पेपर का नाम, ठीक है, इसको ज़रूर ध्यान रखेंगे। अगर ये आप मैच कर रहा है तब ये प्रश्न आप सभी के लिए महत्वपूर्ण है। तो पहला प्रश्न आज की इस वीडियो का है कि what is the main feature of Tagore poems, यानी कि जो, अ, रविन्द्रनाथ टैगोर जी हैं, ठीक है, उनकी पोएम है, उसमें क्या मतलब एक पोएम है जो कि आपके सिलेबस में बीए फर्स्ट ईयर के फ़र्स्ट सेमेस्टर में, तो उसमें जो पोएम है उसका मुख्य विशेषता क्या है, उसकी मेन फीचर क्या है उसकी, ठीक है, वो आपको बताना है। लिख लीजिएगा क्वेश्चन को और बाद में इसका उत्तर आप लोग ढूंढ के पढ़ लीजिएगा, महत्वपूर्ण प्रश्न है एग्जाम के लिए, ठीक है, टॉप लेवल का है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट प्रश्न है कि दो नंबर कि राइट ऑन कंट्रीब्यूशन ऑफ, ठीक है, नयनतारा सहगल is english literature. यहाँ पर थ्री नंबर गलती से हो गया, ठीक है, क्योंकि क्वेश्चन एक ही है। तो आपको जो नयनतारा हैं, नयनतारा तारा सहगल, ये जो हैं वो एक इंग्लिश, अ, साहित्यकार हैं, ठीक है, हिंदी मतलब इंग्लिश साहित्यकार हैं, अंग्रेजी के साहित्यकार हैं। तो उनका क्या योगदान है इंग्लिश साहित्य के क्षेत्र में, इंग्लिश साहित्य के क्षेत्र में नयनतारा सहगल का क्या योगदान है वो लिखना है, ठीक है। राइट ऑन कंट्रीब्यूशन मतलब हो गया योगदान of the Nayantara Sahgal in English literature. यहाँ पर लिटरेचर नहीं लिखा तो भूल गए हम लिखने के लिए, तो लिटरेचर मतलब इंग्लिश लिटरेचर का मतलब हो गया, ठीक है, इंग्लिश साहित्यकार, ठीक है।
तो आपको ये प्रश्न याद रखना है, इंग्लिश के साहित्य में जो नयनतारा इनका क्या योगदान है, महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो तैयार कर लीजिएगा। नेक्स्ट प्रश्न आप लोगों के समस्त है तीन नंबर की what is the plot structure. ये प्रश्न जो परीक्षा हुई थी पिछले साल बी ए फर्स्ट ईयर के फर्स्ट सेमेस्टर में, तो ये प्रश्न आया था और इस बार भी एक यूनिवर्सिटी में प्रश्न देखने को मिला है, ठीक है। तो इस बार भी इस प्रश्न के आने के चांस है जिन भी छात्रों की परीक्षा कल परसों या जब भी हो, ठीक है, तो ये भी प्रश्न उनके लिए महत्वपूर्ण है, तो इसको भी ध्यान से सुन लीजिएगा, ठीक है, इसको तैयार कर लीजिएगा। तो प्लॉट, ठीक है, प्लॉट स्ट्रक्चर ये आपको ऐसे नहीं समझ में आएगा जब आप इसका उत्तर ढूंढ के क्वेश्चन बैंक से, इंटरनेट से, गूगल पे सर्च करके आप ढूंढ के इसको पढ़ेंगे तो आपको पूरी तरह समझ में आ जाएगी कि प्लॉट स्ट्रक्चर क्या होता है, ठीक है। थोड़ा मैं आपको बता दूं, अगर आप लोग कह रहे हैं मतलब कि <laughs> मेरी भी इच्छा है कि आपको थोड़ा हम बता देते हैं, ठीक है। इसका मतलब ये होता है कि मान लीजिए स्ट्रक्चर किसी भी पोइट्री का, ठीक है, प्लॉट मतलब कि एलिमेंट्स, तत्व, ठीक है, किसी भी मान लो स्टोरी है उसके तत्व के बारे में आपको लिखना है, ठीक है, स्ट्रक्चर उसका पूरा संरचना जिसको बोलते हैं, ठीक है, उसके बारे में लिखना है। अगला प्रश्न है कि चार नंबर की व्हाट इज, यहाँ पर इज नहीं लिखा, व्हाट इज नैरेटिव स्ट्रक्चर. कहने का मतलब है कि नैरेटिव का मतलब होता है कथा, और दोनों को मिला के कहेंगे तो कथा संरचना, मतलब कि कथा संरचना क्या है, ये आपको इसका उत्तर देना है। कथा संरचना क्या है, इसको पढ़ लीजिएगा, महत्वपूर्ण प्रश्न है, कथा संरचना से जुड़े प्रश्न आएंगे, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न आप लोगों के लिए है पांच नंबर की ब्रीफ एक्सप्लेन, ठीक है, मेमोयर। तो ध्यान से समझेंगे, मेमोयर, ठीक है, इसको थोड़ा प्रोनाउंसिएशन जो है उसका थोड़ा अजीब है तो आप लोग समझ लीजिएगा, मेमोयर, ठीक है। इसका मतलब होता है संस्मरण। आपने हिंदी अगर पढ़ी होगी तो आपको मालूम होगा, रेखाचित्र, संस्मरण, निबंध, नाटक, ठीक है। तो एक हिंदी में तो उसको तो मान लो विधा बोलते हैं, ठीक है, और ये इस मतलब संस्मरण को इंग्लिश में, ठीक है, मेमोयर बोलते हैं। तो इसका मतलब होता है संस्मरण। तो कहने का मतलब ये है कि आपको संसर, ठीक है, ब्रीफ, ब्रीफ मतलब ब्रीफ मतलब संक्षेप में, ब्रीफली मतलब संक्षेप में एक्सप्लेन करना है, मतलब कि व्याख्या करनी है संस्मरण की, यानी कि संस्मरण के बारे में आपको थोड़ा लिखना है, ठीक है, ध्यान रखेंगे, संस्मरण की थोड़ी संक्षेप में एक्सप्लेन करना, व्याख्या करना है, ओके। छः नंबर प्रश्न है कि what is the short story. Short story आप लोगों को मालूम है, ठीक है, शॉर्ट मतलब छोटी हो गई, स्टोरी का मतलब कथा हो गई, लघु कथा जिसको बोलते हैं हिंदी में, ठीक है। तो लघु कथा क्या है, शॉर्ट स्टोरी क्या है, मतलब छोटी जो स्टोरी होती है जो आप लोग लगाते हैं इंस्टाग्राम पे, ठीक है, और उस पर व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, उसी, ठीक है, शॉर्ट स्टोरी क्या बोलते हैं, मतलब इसकी परिभाषा क्या होगी।
तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। महत्वपूर्ण प्रश्न याद रखेंगे, शॉर्ट स्टोरी ये भी परीक्षा में आया था, पिछली बार परीक्षा हुई थी उसमें प्रश्न आया था, और इस बार भी कुछ यूनिवर्सिटियों में इंग्लिश के पेपर हो चुके हैं ना, तो उसमें प्रश्न आया था, और ये भी आया था संस्मरण वाला, ये भी प्रश्न आया था, मुझे मैं ध्यान नहीं था, अब मुझे ध्यान आ गया, ये भी प्रश्न पूछा गया था, ठीक है। तो ये सारे प्रश्न महत्वपूर्ण है और आने वाले दिनों में जब परीक्षा होगी उन छात्रों के लिए भी इंपॉर्टेंट है, तो इसको ध्यान रखेंगे। सात नंबर प्रश्न है कि what is the personal, ठीक है, पर्सनल एस्से। पर्सनल एस्से कहने का मतलब ये है कि जो व्यक्तिगत निबंध होते हैं, ठीक है, तो व्यक्तिगत निबंध होते हैं उनके बारे में आपको लिखना है। पर्सनल एस्से मतलब कि व्यक्तिगत, एस्से का मतलब निबंध, ठीक है। तो व्यक्तिगत निबंध क्या होते हैं इसके बारे में आपको लिखना है, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। इसका भी उत्तर आपको क्वेश्चन बैंक, इंटरनेट, गूगल पे ढूंढ लीजिएगा, मिल जाएगा ईजीली, तो वहाँ से पढ़ लीजिएगा इसको उत्तर, ठीक है। महत्वपूर्ण प्रश्न है एग्जाम के लिए। आप लोगों के ज़्यादा क्वेश्चन रहते हैं कि सर महत्वपूर्ण प्रश्न बताइए कौन से पढ़ लें, तो मैं वही वर्क करता हूं पूरी तरह कि आप सभी को महत्वपूर्ण प्रश्न प्रोवाइड कर दें। उत्तर बताएंगे तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी होगी, बोरिंग भी लगेगा, तो हम महत्वपूर्ण प्रश्न बता देंगे, आप लोग उत्तर ढूंढ के पढ़ लीजिएगा जो भी आपको टाइम मिले तो, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है कि what do you know about formal essay, मतलब आप कहने का मतलब है, फॉर्मल का मतलब हो गया औपचारिक, फॉर्मल का मतलब होता है, ठीक है, फॉर्मल का मतलब होता है औपचारिक, एस्से का मतलब निबंध, ठीक है। फॉर्मल मतलब कि औपचारिक निबंध के बारे में आप क्या जानते हैं, व्हाट डू यू नो मतलब कि आप क्या जानते हैं, what do you know about औपचारिक निबंध, ठीक है। औपचारिक निबंध के बारे में आप क्या जानते हैं, इसके बारे में आपको एक परिभाषा लिखनी है, ठीक है, क्या होता है, एग्जाम्पल लेके आप लोग लिख दीजिएगा, ठीक है। महत्वपूर्ण प्रश्न है एग्जाम के लिए। पर्सनल एस्से हो गए, फॉर्मल एस्से हो गए, शॉर्ट स्टोरी हो गई, ये आपका जो आ, मतलब कि जो पेपर का नाम ही है राइटिंग स्किल english prose, तो उसी से जुड़े प्रश्न हैं, तो चांस पूरे हैं परीक्षा में आने के, तो तैयार कर लेंगे तो आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न आप लोगों को मैं बता दूं है कि नाइन नंबर की write a note on periodical, ठीक है, पीरियोडिकल एस्से। अब भाई पीरियोडिकल एस्से क्या होता है, ठीक है, चलिए जानते हैं इसके बारे में। जिसको पीरियोडिकल को हिंदी में बोलते हैं आवधिक, ठीक है, आवधिक निबंध। आवधिक निबंध पे आपको एक टिप्पणी लिखनी है, राइट आ नोट ऑन, मतलब कि राइट आ नोट का मतलब हो गया टिप्पणी, ठीक है, टिप्पणी आपको लिखनी है आवधिक, ठीक है, आवधिक निबंध पर, ठीक है, एक आपको छोटी सी टिप्पणी लिखनी है, ठीक है। तो महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी है, इसको भी तैयार कर लेंगे, आपको काफ़ी हेल्प मिल जाएगी, ठीक है।
नेक्स्ट प्रश्न है कि दस नंबर कि what do you mean by prose writing. तो प्रोज राइटिंग सिंपल सी बात है, प्रोज राइटिंग को मतलब कि प्रोज का मतलब हो गया गद्य और राइटिंग का मतलब हो गया लेखन। तो आप लोग गद्य लेखन से क्या समझते हैं या आप लोगों की क्या राय, व्हाट do you mean, आप क्या जानते हैं या मीन समझते हैं गद्य लेखन से, ठीक है, आपका क्या मतलब है गद्य लेखन से, तो इसके बारे में पढ़ लीजिएगा। प्रोज राइटिंग से भी जुड़ा प्रश्न परीक्षा में आएगा, श्योर है हंड्रेड परसेंट, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि इलेवन नंबर की डिफाइन ऑटोबायोग्राफी। ऑटोबायोग्राफी का मतलब समझते हैं आत्मकथा, मतलब जो किसी एक पार्टिकुलर इंसान की कथा होती है, जैसे कि मैं अपनी आत्मकथा लिखूं, स्वयं की कथा, ठीक है, कि मैंने बचपन में क्या किया, उसके बाद मेरा जन्म कैसे हुआ, उसके बाद मैं कैसे बढ़ा, कहाँ पर पढ़ाई की, और उसके बाद क्या बना, कैसे क्या प्रोसेस हुआ पूरा, ठीक है, तो उसी को बोलते हैं आत्मकथा, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं ऑटोबायोग्राफी, ठीक है। याद रखेंगे डिफाइन ऑटोग्राफी यानी कि आत्मकथा के बारे में या आत्मकथा की परिभाषा लिखिए, डिफाइन करिए क्या होता है आत्मकथा, ठीक है, परिभाषा लिखिए। नेक्स्ट प्रश्न आप लोगों के समझते हैं कि व्हाट इज द इमेजरी, ठीक है, जिसको आप लोग बोलते हैं कि कल्पना, ठीक है, आप लोग बोलते हैं कि इमेजिन कीजिए, ठीक है, इमेजिन कीजिए कि ये इंसान नहीं ये जानवर है, एग्जाम्पल ऐसे ही फन किया मैंने। तो मान लीजिए व्हाट इज ठीक है, इमेजरी क्या होता है, कल्पना क्या चीज़ होती है, कल्पना के बारे में लिखना। जो आप लोग कल्पना नहीं करते किसी चीज़ की तो वो कल्पना क्या है, ठीक है, उसकी परिभाषा लिखनी है आप लोगों को, ठीक है, व्हाट इज इमेजरी, ठीक है, इमेजरी, तो ये भी महत्वपूर्ण है, याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है परीक्षा के लिए। नेक्स्ट प्रश्न है आप लोगों के समस्त की व्हाट इज एन एनालॉजी. अब भाई एनालॉजी क्या होता है, तो एनालॉजी को हिंदी में जो बोलते हैं वो बोलते हैं सादृश्य, या फिर आप लोग कह सकते हैं समानता। कहीं कहीं पर मान लीजिए कि जैसे कि यहाँ पर लिखा है कि व्हाट इज एन, ठीक है, एनालॉजी मतलब कि सादृश्य क्या है या फिर समानता, ठीक है, जैसे समानता बोलते नहीं कि आप में और उसमें क्या क्या सिमिलैरिटी है, क्या समानता है, एक दूसरे से किस प्रकार समान है, ठीक है, तो उसी चीज़ हो गई कि आप लोग सादृश्य से क्या समझते हैं, ठीक है। महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसको भी याद रखेंगे। चौदह नंबर प्रश्न है कि राइट नोट ऑन, ठीक है, इन्वर्ज, ठीक है, इन्वर्जन, इन्वर्जन के बारे में आपको लिखना है। तो इन्वर्जन का हिंदी में मतलब होता है व्युत्क्रमण, ठीक है, क्या होता है, व्युत्क्रमण, ठीक है, व्युत्क्रमण। आप इसका उत्तर जो अपने क्वेश्चन बैंक इंटरनेट पे सर्च करके पढ़ेंगे ना तो आपको समझ में आ जाएगा कि किसे व्युत्क्रमण कहते हैं, ठीक है। तो राइट ऑन मतलब एक टिप्पणी लिखनी है आपको व्युत्क्रमण पर, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है आप लोगों के समस्त जो कि टॉप लेवल का महत्वपूर्ण एग्जाम के लिए पंद्रह नंबर की, write a short note on Chandu. आपके सिलेबस में चंदू मतलब कि मतलब कि एक स्टोरी है, ठीक है, उसमें चंदू, आप लोग एक प्रकार से कह सकते हैं कि चंदू उसमें एक पात्र है, तो उसके बारे में आप लोगों को चंदू के बारे में एक टिप्पणी लिखनी है, ठीक है, एक संक्षिप्त में टिप्पणी लिखनी है। तो सोलह नंबर प्रश्न है कि write a brief summary of the essay the last leaf, ठीक है। एक एस्से है, एक निबंध है आपके बीए फर्स्ट ईयर के फ़र्स्ट सेमेस्टर में जिसका नाम है द लास्ट लीफ, ठीक है। तो इस पे आ, इसकी जो मतलब कि ये जो निबंध है द निबंध द, ठीक है, the essay the last leaf, इस पे आप लोगों को एक सारांश लिखना है। समरी का मतलब होता है सारांश, ठीक है। ब्रीफ में, ब्रीफ मतलब कि संक्षिप्त में, राइट आ मतलब लिखना है आप लोगों को, ठीक है। तो जो एक द लास्ट लीफ निबंध है, इस पे आप लोगों को एक संक्षिप्त में सारांश लिखना है, ठीक है, इसके बारे में कि क्या वास्तव में इस द लास्ट लीफ में क्या बताया गया है इस हिस्से में या इस निबंध में, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है कि सत्रह नंबर है कि व्हाट इज़ आ लेटर, मतलब कि लेटर की परिभाषा दीजिए, मतलब कि पत्र क्या होता है। वो पत्र बहुत सारे हो सकते हैं, वो किसी को छुट्टी का पत्र हो सकता है, या फिर किसी को अप्लीकेशन मतलब शिकायत के लिए हो सकता है, कंप्लेन के लिए हो सकता है, या फिर किसी से मतलब कि रिक्वेस्ट करने के लिए हो सकता है लेटर। लेटर तो बहुत प्रकार के होते हैं, ठीक है, मतलब कि अलग-अलग तरीके से लिखे जाते हैं। तो लेटर की परिभाषा लिखनी है आप लोगों की, व्हाट इज़ लेटर की पत्र क्या होता है। या फिर प्रश्न हो सकता है अथवा करके मैंने मतलब एक ही क्वेश्चन, मतलब दो क्वेश्चन एक ही में मर्ज कर दिए हैं, ठीक है। आ, दूसरा मतलब किसी में प्रश्न है कि रेजाइग्नेशन लेटर, जिसको आप लोग हिंदी में बोलते हैं इस्तीफा पत्र, ठीक है। तो इस्तीफा पत्र आ, मतलब कि किसे कहते हैं, या फिर आपको इस्तीफा पत्र लिखने के लिए बोला जाए कि व्हाट इज़ आ इस्तीफा मतलब लेटर, मतलब कि इस्तीफा पत्र क्या होता है, या फिर एक इस्तीफा पत्र लिखिए, ठीक है, ठीक है, रेजिग्नेशन लेटर लिखना है आप लोगों को, एक ऐसा प्रश्न हो सकता है, ठीक है। तो आपको पढ़ लेना इसके बारे में होता क्या है और कैसे लिखा जाता है रेजिग्नेशन लेटर, ठीक है। अठारह नंबर प्रश्न है कि व्हाट इज़ ब्लॉगिंग. ब्लॉगिंग का मतलब आप लोग समझते हैं, बहुत छात्र नहीं जानते होंगे, लेकिन ब्लॉगिंग दो प्रकार की होती है। एक तो वी से होती है, जिसको यूट्यूब पे आप लोग देखते हैं कि जिस जो लोग कहीं घूमने जाते हैं तो दिखा देते हैं ये समंदर है और ये पहाड़ है, हम इलाहाबाद जा रहे हैं, हम प्रयागराज जा रहे हैं, हम बालाजी जा रहे हैं, हम यहाँ जा रहे हैं, हम वहाँ जा रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें वो दिखाते हैं कि हम जा रहे हैं और ट्रेन पे दिखाते हैं कैसे ऐसे वहाँ पर पहुँचे, ये चीज़ यहाँ पर, यहाँ चीज़ ये है, तो उसे बोलते हैं ब्लॉगिंग वी से। और ब्लॉगिंग वो चीज़ होती है कि उसी चीज़ को लिख दिया, लिख दिया जाए, मतलब लिख के आप लोगों को बताया जाए। जैसे कि इंटरनेट पे आप लोग सर्च करते होंगे, लिखते होंगे कि इम्पॉर्टेंट प्रश्न, तो इम्पॉर्टेंट प्रश्न, ठीक है, इम्पॉर्टेंट प्रश्न एंड आंसर, ठीक है, क्वेश्चन एंड आंसर, तो आप लोगों के समझ क्वेश्चन भी आता होगा। जैसे मान लीजिए आपने लिखा हिंदी के महत्वपूर्ण प्रश्न व उत्तर, तो आप लोगों के समस्त कई वेबसाइट आएंगी जिस पर आप क्लिक करेंगे तो वहाँ पर आपको क्या दिखेगा, क्या दिखेगा, क्वेश्चन दिखेगा और उसका उत्तर दिखेगा। तो वो जो वेबसाइट है, ठीक है, उसी को ब्लॉगिंग बोलते हैं। वो जो लिखा गया है कंटेंट, ठीक है, उसको एक ब्लॉग बोलेंगे, पूरे ब्लॉग को। जितने मान लीजिए दस प्रश्न है, उस मतलब आपने वेबसाइट पे क्लिक किया, उसके बाद आपके सामने दस बीस प्रश्न आए और उसके उत्तर आए, तो उस पूरे जो पेज होता है उसको ब्लॉगिंग बोलते हैं, ठीक है, ध्यान से समझिएगा, ओके। तो उसके बारे में आप लिखना कि ब्लॉगिंग क्या होता है। उन्नीस नंबर प्रश्न है कि व्हाट इज़ ईमेल राइटिंग. आप लोग इसके बारे में समझते हैं, ईमेल मेल क्या चीज़ होती है, और ईमेल राइटिंग मतलब कि पत्र लेखन, ठीक है, मेल लेखन क्या होता है, इसके बारे में आपको लिखना है, इसकी परिभाषा देने की मतलब क्या होता है। अच्छे से मालूम है सब लोगों को, मेल चलाते हैं सब लोग। और एक प्रश्न और बन सकता है कि what is content writing. Content writing और ब्लॉगिंग लगभग सिमिलर हैं। कंटेंट राइटिंग का मतलब ये हो गया जो क्वेश्चन और उत्तर लिखे होते हैं वेबसाइट पे जब आप सर्च करते हैं तो उसी को कंटेंट राइटिंग बोलते हैं। मतलब कि जिसने भी उस क्वेश्चन को और उसका उत्तर लिखा उसे कंटेंट राइटिंग बोलते हैं। और उस जो कंटेंट राइटिंग होता है वो मतलब कि जैसे कि बहुत सारे इसमें जॉब लोग करते भी हैं कंटेंट राइटिंग की लिखने के लिए, ठीक है, कि हम आपके लिए एक स्टोरी लिखेंगे, ठीक है, तो उसके लिए आप लोग हमें पैसे पे करिए, तो उसी के बोलते हैं कंटेंट राइटिंग। तो इस प्रकार उसकी परिभाषा दे सकते हैं। तो ये पूरे के पूरे करीब दस प्रश्न हैं जो कि सॉरी ट्वेंटी प्रश्न हैं, बीस, जो कि आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। ज़्यादा तो मैं नहीं बोलूँगा कि आपकी परीक्षा में ये सारे प्रश्न आएंगे, लेकिन इनमें से आठ से दस प्रश्न आपकी परीक्षा में जरूर पूछे जाएंगे। सारे प्रश्नों का उत्तर तैयार कर लेंगे तो करीब आपके बीस पच्चीस नंबर तो पक्के ही पक्के हो जाएंगे, ठीक है। तो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करेगा। अगर आप इसी तरह अन्य भी सब्जेक्ट के क्वेश्चन चाहते हैं तो कमेंट में जरूर बताएं। मिलते हैं एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।